नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम good morning India. Good morning India में खबरों का रुख करने से पहले आज आपके लिए एक पॉजिटिव थॉट मैं लेके आई हूं। सबसे पहले आपको वही बताती हूँ, मोटिवेशन एक जरूरत है हर उस इंसान की जो अपने जीवन में कुछ बदलाव लाना चाहता है, जो अपने जीवन को एक दिशा देना चाहता है और अपने सपने पूरा करना चाहता है। तो चलिए इसी पॉजिटिव थॉट के साथ खबरों की शुरुआत करते हैं। हजारों करोड़ के घोटालेबाज mehul choksi को भारत वापस लाने की कोशिशें तेज हो गई हैं। डोमिनिका में गिरफ्तारी के बाद mehul choksi को अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जिसके बाद उसकी कोविड रिपोर्ट नेगेटिव आई थी और उसे अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। इस दौरान भारत सरकार ने डोमिनिका से साफ-साफ कह दिया कि चौकसी हमारा नागरिक है, उसने बहुत बड़ा क्राइम किया है, भारत में साढ़े तेरह हजार करोड़ के घोटाले का गुनहगार है, उसके खिलाफ इंटरपोल ने रेड कॉर्नर नोटिस जारी कर रखा है, इसीलिए डोमिनिका सरकार उसे भारत को सौंप दे। चौकसी को भारत लाने के लिए देश की कई एजेंसियां डोमिनिका सरकार से संपर्क कर रही हैं। सूत्रों के मुताबिक डोमिनिका के पड़ोसी देश एंटीगुआ ने भी डोमिनिका से कहा है कि वो चौकसी को सीधे भारत को सौंपे, क्योंकि चौकसी भगौड़ा है। एंटीगुआ से लापता चौकसी डोमिनिका में पकड़ा गया था। देश में कोरोना संक्रमण की रफ्तार भले ही कम हो रही हो, लेकिन खतरा भी टला नहीं है। कोरोना के नए केस में तो कमी आई है, पर मौतों का आंकड़ा अब भी डरा रहा है। ऐसे में कई राज्यों ने कर्फ्यू या लॉकडाउन को बढ़ा दिया है, तो कई राज्य ऐसे भी हैं जहां कोरोना की तीसरी लहर की आशंका है। इसीलिए लॉकडाउन को पूरी तरह से खत्म करना जोखिम भरा हो सकता है। योगी सरकार की नई गाइडलाइंस के मुताबिक लखनऊ समेत बीस जिलों में कोरोना कर्फ्यू में कोई छूट नहीं मिलेगी। ये जिले मेरठ, मुरादाबाद, गाजीपुर, बिजनौर, सहारनपुर, वाराणसी, गाजियाबाद, बरेली, देवरिया, गोरखपुर, झांसी, प्रयागराज, लखीमपुर खीरी, बुलंदशहर, जौनपुर और सोनभद्र हैं। नोएडा में भी कोरोना कर्फ्यू जारी रहेगा। डीएम के मुताबिक तीस मई तक छह सौ से ज्यादा एक्टिव केस हैं, लिहाजा यूपी सरकार के आदेशों के मुताबिक कर्फ्यू जारी रहेगा। पहलवान सागर हत्याकांड में फंसे ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार पर बड़े एक्शन की तैयारी है। दिल्ली पुलिस सुशील कुमार पर मकोका लगा सकती है। बताया जा रहा है कि पुलिस सुशील कुमार पर मकोका के तहत कार्रवाई करने की तैयारी में है। मकोका की कार्रवाई संगठित अपराध करने वालों पर होती है। मकोका लगने के बाद सुशील कुमार को आसानी से जमानत नहीं मिल सकेगी। मकोका कानून इतना सख्त है कि इसके लगने के बाद सुशील कुमार को आसानी से जमानत नहीं मिल सकती है। मकोका के बाद उम्र कैद तक की सजा का प्रावधान भी है। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने राजधानी के टॉप गैंगस्टर में सुशील काला जठेड़ी और नीरज बवाना के रिश्तों को लेकर सुशील कुमार की कुंडली खंगालना भी शुरू कर दिया है। आरोप है कि सुशील इन दोनों गैंगस्टर को लोगों की हैसियत और उनके कामकाज की जानकारी देता था। पुलिस की माने तो सुशील की भूमिका पूर्व एमएलए रामवीर शौकीन की तरह थी, जो पर्दे के पीछे रहकर अपने गैंगस्टर भांजे नीरज बवाना के लिए काम कर रहा था। रामवीर शौकीन भी अभी जेल में है। वहीं अगली खबर फिल्मी जगत से जुड़ी है, जहां sushant singh rajput मामले में अब एनसीबी ने एक्टर के नौकरों से पूछताछ करने का मन बना लिया है। इससे पहले सुशांत के दोस्त सिद्धार्थ पिठानी को एनसीबी ने गिरफ्तार किया था। वहीं दूसरी तरफ खबर है कि शाहरुख खान और सलमान खान दोनों एक साथ फिल्म पठान की शूटिंग यूरोप में करने वाले हैं। Good Morning India में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन जाते जाते फिर आपको एक पॉजिटिव नोट के साथ छोड़े जाती हूं। और पॉजिटिव नोट है, अगर मेहनत आदत बन जाए तो कामयाबी मुकद्दर बन जाती है। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही, आप देखते रहिए News World India.